तो यह intervals होते क्या हैं, इनका use क्या है और इनको guitar पे play कैसे करते हैं, जानेंगे in this video, बहुत ही simple चीज़ है, फटाफट समझते हैं, let's say आपके पास एक scale है, C major scale का example लेते हैं, अब आपको किसी ने बोला कि आपका C major scale में जो second interval है, वो flat है, या वो minor है, तो आपको क्या करना है, आपका जो second note है आपके scale का, इसको आपको half step down कर देना है, अगर आपका interval flat है तो, तो आप पूरा का पूरा scale same play करोगे, लेकिन जो आपका second note है, वो half step down play करोगे, तो instead of playing this, आप ये play करोगे, तो मैंने या पर क्या किया, मेरा जो second interval था, second note था basically, उसको minor कर दिया, या उसको half step down कर दिया, या उसे flat कर दिया, तीनों का मतलब एक ही है, basically intervals का मतलब होता है, आपके scale के जो notes है, वो ही intervals होते है, तो second interval मतलब हमारा second note, third interval मतलब हमारा third note, हमारा sixth interval हमारे scale का sixth note, हमारा seventh interval, इसका मतलब हमारे scale का seventh note, and that's it यही एक छोटी सी चीज है जो आपके पूरे scale में use होती है interval के नाम से तो let's say कि अगर आपको आप कोई बोलता है कि आपके जो scale का 3rd note है वो major है या फिर natural है दोनों का मतलब एकी है तो आप क्या करोगे आपके scale का 3rd note है वो वहीं पे ही play करोगे क्योंकि हम C major scale प्ले कर रहे थे तो C major scale में जो हमारा 3rd note होता है वो already major होता है इसलिए उसको C major chord बोलते है अब let's say आपको कोई बोलता है कि आपके scale का 4th interval है वो sharp है तो आप पहले अपना scale प्ले करोगे 4th note पे पहुंचोगे 1,2,3,4 आप 4th note sharp है का मतलब हम इसको half step ऊपर प्ले करेंगे जैसे हमने flat में half step down किया था हम sharp में half step up play करेंगे तो पूरा का पूरा same scale प्ले करेंगे लेकिन 4th note को half step up play करेंगे तो हमारा जो पहले scale था वो था लेकिन 4th interval sharp होने के बाद हमारा जो scale बना वो था अगर आपको कोई बोलता है कि आपका 6th interval flat है तो आपको क्या करना है आपके scale का 6th note है उसको half step down play करना है पूरा scale same play होगा लेकिन जो हमारा 6th note है वो half step down होगा अगर कोई बोलता है 7th interval flat है तो आपको 7th note को flat कर देना है अगर आपको कोई बोलता है कि आपका 4th interval sharp है तो आपको 4th note को half step up play करना है कभी भी कोई कहता है कि एक interval flat है तो वो note आपको half step down play करना है and अगर कहता है कि वो interval sharp है तो वो आपको half step up play करना है and this is the simplest explanation to the intervals on guitar guys i hope you get something out of this video thank you so much for watching